नमस्कार। अभी तक दोस्तों हमने सुना था कि वुहान वायरस की टेस्टिंग के लिए दो टेस्ट प्राइमरीली रैपिड एंटीजन और आरटीपीसीआर, जहां आरटीपीसीआर को गोल्ड स्टैंडर्ड माना जाता है, यही टेस्ट किए जाते हैं। लेकिन मैं अगर कहूँ कि कुत्ते भी कोविड पॉजिटिव हैं या नेगेटिव हैं बताने लगे तो आप हंसने लगेंगे कि ऐसा थोड़ी ना होता है। लेकिन दोस्त मानना पड़ेगा क्योंकि ऐसा हो रहा है। दोस्तों आपने अक्सर मिलिट्री ऑपरेशंस के वक्त स्नाइपर DOGS को देखा होगा जो हेल्प करते हैं। ऐसे ही एक DOGS की यूनिट होती है जिसे हम Medical Detection Dogs कहते हैं। ये मेडिकल फील्ड में हेल्प करता है, जैसे आपको आगे की वीडियो में पता चलेगा। लास्ट मंथ दो अलग रिसर्च ग्रुप्स की फाइंडिंग से पता चला कि sniffer dogs COVID infection humans में डिटेक्ट कर सकते हैं और इनकी एक्यूरेसी रिमार्केबल थी। सो क्या DOGS फ्यूचर है कोविड टेस्टिंग में? अभी तक जो एविडेंस मिले हैं उससे ये पता चलता है कि DOGS बहुत ही यूज़फुल है क्राउड में से पोटेंशियल इन्फेक्टेड पीपल को आइडेंटिफाई करने के लिए, लेकिन उन आइडेंटिफाइड पीपल को बाद में आरटीपीसीआर टेस्ट से होकर गुजरना पड़ता है। अप्रैल में यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया के रिसर्च टीम ने एक जर्नल पब्लिश की थी। उसमें उन्होंने मेंशन किया था नौ ट्रेन DOGS को, आठ लैब्राडोर रिट्रीवर और एक बेल्जियन मैलिनॉइस, जिन्होंने कोविड पॉजिटिव लोगों की यूरिन सैंपल को आइडेंटिफाई करना था और सरप्राइजिंगली DOGS ने कोविड सैंपल्स को 96% एक्यूरेसी के साथ डिटेक्ट किया था। जी हाँ, आरटीपीसीआर की एक्यूरेसी है 97.2%। Last week London School of Hygiene and Tropical Medicine ने भी एक प्रीप्रिंट पब्लिश किया था। वो बेस था एक साल की स्टडी और इसे यूके गवर्नमेंट ने फंड किया था। उन्होंने रिपोर्ट की छः ट्रेन DOGS ने इन्फेक्टेड लोगों के ऑडोर सैंपल को आइडेंटिफाई किया जिसकी एक्यूरेसी 94% थी। वेरियस स्टडीज़ ने बताया है कि इन्फेक्टेड पर्सन के वेस्ट प्रोडक्ट में डिस्टिंक्टिव स्मेल है। हमारे यूरिन, सलाइवा और स्वेट में केमिकल रिलीज होता है जिसे हम वोलाटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड कहते हैं और इसमें अलग सी गंध होती है जिससे पता चलता है कि एक पर्सन इन्फेक्टेड है या नहीं।
Medical Detection Dogs जिन्होंने research के लिए DOGS को ट्रेन किया था, उनका कहना है कि DOGS के नोज़ के कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर के वजह से उनकी स्मेलिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है और इसी वजह से कोविड के ओडोर को भी वो डिटेक्ट कर पाते हैं। दुबई एयरपोर्ट पिछले साल दुनिया का पहला ऐसा एयरपोर्ट था जिसने DOGS को डिप्लॉय किया था इन्फेक्शन डिटेक्ट करने के लिए। फिनलैंड और लेबनान ने भी ये ट्रायल कंडक्ट किए हैं DOGS के साथ। और दोस्तों, इनकी एक्यूरेसी के साथ साथ स्पीड भी बहुत मैटर करता है, क्योंकि 300 पैसेंजर्स को वो 30 मिनट्स में स्क्रीनिंग कर सकते हैं। DOGS को कई हफ्तों तक ट्रेनिंग दिया गया था और उन्हें इंट्रोड्यूस किया गया ओडोर सैंपल्स के साथ, जो इन्फेक्टेड पीपल थे, बोथ पॉजिटिव और नेगेटिव। सैंपल्स को स्टैंड सिस्टम में रखा गया था। अगर सैंपल्स पॉजिटिव हुए तो डॉग स्टैंड के सामने बैठ जाएंगे या फिर अपने नाक से इंडिकेट करेंगे, लेकिन अगर नेगेटिव हुआ तो वो उसे इग्नोर कर देते थे। यूके स्टडी के ऑथर्स का मानना है कि ये एज ए कम्प्लीमेंट हो सकता है, सब्सटीट्यूट नहीं। बेस्ट पार्ट ये है कि DOGS क्राउडेड प्लेसेस में बहुत जल्दी डिटेक्ट कर पाएंगे इन्फेक्टेड लोगों को, और ये बहुत ही हेल्पफुल होगा जहाँ पे मास गैदरिंग होती है, जैसे railway stations, airport, bus terminals और बहुत सी ऐसी जगह हैं। अभी ये हर जगह लागू नहीं हुआ है, लेकिन I hope कि ये आगे भी और सक्सेसफुल हो और ये दूसरे इन्फेक्शंस में भी DOGS का इस्तेमाल किया गया था और वहाँ पे वो सक्सेस थे। तो दोस्तों, आप क्या सोचते हैं कि इंडिया में ये लागू होना चाहिए कि नहीं, या फिर इंडिया में कंडक्ट होना चाहिए कि नहीं? I think हमें फ़ायदा होगा अगर हम भी ऐसे टेस्ट कंडक्ट करें। धन्यवाद दोस्तों, खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और इस मुश्किल घड़ी में सबका हौसला बनाए रखिए। धन्यवाद, जय हिंद।